हेलो फ्रेंड्स, फ्यूजिन किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नी किया तो इससे आप अभी सब्सक्राइब करें हमारी रेसिपीज को सबसे पहले देखने के लिए बेल बटन को जरूर क्लिक करें और फ्रेंड्स, आपके फीडबेक्स हमारे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट होते हैं तो आप इंको जुरूर शेयर करें और आज हम आपके लिए बहुत ही इंप्रेस्टिंग रेसिपी बना रहे हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों अब आप यह देखिए, आज हमने आपके लिए बनाई है बहुत ही असानी से बनने वाली रेस्पी पोहा, इतनी जल्दी यह बन जाते है और बहुत ही टेस्टी लगता खाने में, गर्मियों में आप इसे बनाई है आपको बहुत ही पसंद आएगा, एकदम लाइट यह लगता है खाने में, तो फिर देर किस बात की हम इसको बनाना शुरू करते हैं, सबसे पहले आप देख सकते हैं, हमने बाउल में पोहा ली है, डेट का पोहा हम यूज कर रहे हैं, इसमें हम पानी डालेंगे पहले, ऐसे आप मिक्स करेंगे तो देखेंगे पानी एकदम यह पानी को हम फैक देते हैं, और फिर हम इसमें दूसरा पानी डालेंगे, यह पानी हमने ड्रेंग कर ली है, अब हम इसमें और साफ पानी डालेंगे, बस इसको भी हम ड्रेंग कर देंगे पानी को, यह पानी हमने ड्रेंग कर ली है, अच्छे से वाश कर ली हमने पोहे को अब भी हम इसको ऐसी छोड़ देंगे साइट पे आप थोड़ी दिल में देखेंगे एकदम फूल जाएगा क्योंकि यह गीला है पोहा अब हम आगे पोहा बनाने के त्यारी करते हैं और इसको साइट पे रखते हैं अब आगे पोहह बनने के लिए अब लाने के लिए रखा हुआ है। इसमें हम सब से पहले डालेंगे हम बिढ़र कुप्छा करए यह डाल डालना है। मीडियम लग्यम में, भी अनलें के बड़ सहलें के लिए बीयुक्रशने भंब अके बढ़ाये। आप ऐसे पोहा बना लें, हम एकदम बना रहे हैं अपने स्टाइल में, आपको जैसे पसंदों जैसे आपको और वेजटेबल से पसंद हैं, उसमें वाच सब्सक्राइब बना रहे हैं, वैसे जो सब को बहुत पसंद आता है पोहा, इंको हम फ्राइ होने देते हैं, जब तक अच्छी तरह पूरे कूपनी हो जाएंगे, तब तक आपको ऐसी फ्राइ होने देते हैं, इस टाइम पर आप देखिए आलू में कितना अच्छा कलर आ गया है, अब हम इंको निकाल लेते हैं, आलू हमने फ्राइ करके निकाल लिए हैं, अब हम इसमें बूम फिली इंको भी हम अच्छे से फ्राइ कर लेंगे, बहुत ही अच्छी लगते हैं, पीनिट्स ऐसे खाने में एकडम क्रिस्पी आएंगी, आपको बहुत अच्छी लगेंगी, आप ऐसे यह पोहा बना के जल्दी से ओफिस भी ले जाना हो, और आप शाम को चाय के साथ, आपका मूंपली चैंज और यह भी निकाल लेज़ा, अब आगे इसी ओएल में पूखा बनाते हैं, लम हम अनि यह लो रख्खा, आये म सबस्टाक देखें bigger वी म। द इसमें सबस्टरब मैंगे जैसे ही आप देख रहे है यह चटकना शुरू हो गए है हम इसमें प्याज डाल देते हैं यह हमने यह से लम्बे-लम्बे काटे वे हैं मिक्स कर देंगे जिस्त एक-दो मिनट प्याज को ऐसे सौते कर ले ना दो मिनट करीब हो गया है अब हम इसमें चॉप टमाटर डालेंगे साथ ही इसमें हली पाउडर एड़ करें और अब हम एकदम जरा सा नमक डालेंगे जिससे टमाटर जल्दी गल जाएंगे मिक्स कर देते हैं अब हम इसको ऐसी कुप करेंगे जब तक टमाटर नहीं गल जाते हैं इस टाइम पे आप देखिए टमाटर गल गए हैं अब हम इसमें जो आलो और मुंपली फ्राइए करी थी ना वह एड़ कर देंगे साथ ही इसमें कड़ी पत्ता एड़ कर देते हैं इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा लेमन जूस डालेंगे इसमें थोड़ा रेट चिली पाउडर जितना आप स्पाइसी पसंग करते हैं उसके कॉर्डिंग आप डालें मिक्स कर लेंगे यह सब यह आप देखिए जो पोहा हमने रखा था एकदम खिला खिला हो गया यह देखिए आपने बस पानी बहर के नहीं रखना पानी को हमने ड्रेंग करके ही रखना है यह हम डाल देते हैं इसमें और इसमें एक चीज रहेगी है हमने नमक डालने टेस्क रिकॉर्डिंग वह हम डालते हैं मिक्स कर देंगे अच्छे से इसको देखिए कितना असान है इसको बनाना आप ऐसे ब्रेक्वास में बना के खाएं या टिफिन में लेके जाएं आपको बहुत ही पसंद आएगा और एकदम जल्दी से आप बना सकते हैं अच्छे से यह सब मिक्स कर देंगे इसको चीवड़ा भी बोला जाता है पोखा तो बोलते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें वेजिटेबल्स डाल दे हैं आप और गाजर आप डाल सकते हैं जो आपके बच्चों को पसंदो वह आप एड़ कर सकते हैं यह आप देखिए एकदम खिले खिले बने हैं ऐसे देखिए बस यह पोखा बनकर एकदम त्यार हो गया है हम फ्लेम ओफ कर देंगे और इसको हम अब सर्फ करते हैं यह आप देखिए पोखा बनकर एकदम त्यार हो गया है और इसको हमने थोड़ा हरादनिया और बीका मेरी भूजिया से गानिश की है ऐसे आप बनाएं आपको बहुत ही पसंद आएगा और बहुत ही जल्दी से बनता है आप इसको जरूर बना के ट्राइ करें और फ्रेंड़ आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब केया तो इसे आप भी सब्सक्राइब करें हमारी करें लाइक करना न भूले थेंक यू